हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की और एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी के साथ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। किस चीज का डिस्कस करने वाले हैं? हम ऐसे इंस्टीट्यूट लेके आ रहे हैं जो आरओआई में बहुत अच्छे हैं, फीस स्ट्रक्चर में भी बहुत अच्छे हैं। मतलब कहने की बात है, कम फीस में बम, कम में बम वाला काम, कम में बम, ऐसा बोल सकते हैं कि फीस कम लगनी है और उसके बाद ये प्लेसमेंट के तौर पर रिटर्न बहुत अच्छा प्रोवाइड करते हैं। और कौन-कौन से ऐसे ऑल ओवर इंडिया में कुछ कुछ जाने माने शुमार और अच्छे इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं जिनको टारगेट आप जरूर कर सकते हैं, लेकिन उनके अलग-अलग क्राइटेरियाज होते हैं, वो भी ध्यान रखना है। हाँ, हालांकि आपकी प्रोफाइल में बेस्ट आप अगर जानना चाह रहे हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी है, उसके बेसिस पर डिटेल्स जरूर ले सकते हैं, है ना। तो उसको फिल करना बिल्कुल ही भूले। आज हम पूरी बात करेंगे, तो दोस्त जितने भी हैं उनको शेयर करना बिल्कुल ही भूलना, जल्दी से कर दो शेयर ताकि उनको भी भाई साथ में लेके जाओगे कि नहीं जाओगे, है कि नहीं। और चैनल सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि सारी जानकारी इंजीनियरिंग से रिलेटेड, कॉलेज, कोर्सेज या करियर से जुड़ी जानकारी यही मिलने वाली सबसे पहले आपको, है ना। तो चलो स्टार्ट कर लेंगे आरओआई के रिटर्न के बेसिस पे। आरओआई क्या होता है? बहुत सारे लोग आरओआई आरओआई करते रहते हैं, क्या है आरओआई? फुल फॉर्म अगर हम बात करें यहां पे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, मतलब क्या है कि हमने जो इन्वेस्ट किया है, याद रखिए यहां पे इन्वेस्टमेंट का मतलब केवल पैसा नहीं होता, टाइम is also money, है ना भैया। चार साल भी हम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखिए उसको भी हमने इन्वेस्ट किया हुआ है उस टाइम को, उससे बड़ा कुछ नहीं होता। पैसा तो हम कर ही रहे हैं इन्वेस्ट, और उसके बेसिस पे हमें क्या रिटर्न अच्छा मिल सकता है उसको आरओआई बोलते हैं। और जितना अच्छा रिटर्न इन्वेस्टमेंट पे मिलता है वो बेस्ट कॉलेजेस होते हैं, इंस्टीट्यूशनल्स होते हैं, जो कि बच्चे प्रेफर करते हैं। समझदार बच्चे या जिनको जानकारी है वो तो करते ही हैं। भाई हमें नहीं जानकारी है, आप पहले अपने समय में नहीं हुआ करती थी जानकारी, लेकिन अभी हम हैं आपको बताने के लिए और बेस्ट भी बताने के लिए हैं। आपकी प्रोफाइल पे अच्छा और बहुत अच्छा क्या हो सकता है, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिल करना नहीं भूलना है आपको। चलिए देख लेते हैं क्या क्या बेस्ट हो सकता है यहाँ पे। तो ये रही वो लिस्ट जिनको हमने अलग अलग पैरामीटर्स के हिसाब से चूज करा, और भी बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं, याद रखिएगा, लेकिन यहाँ हमें चूंकि गिने चुने बताने और हर चीज हम नहीं बोल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। सो ठीक है, ये नाम है, आप देख लो भैया यहाँ पे महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी, अच्छा खासा नाम, बड़ोदरा गुजरात की यूनिवर्सिटी है, नाम है, तो उसको आप देख सकते हैं अगर गुजरात स्टेट से बिलोंग करते हैं या जाना चाह रहे हैं वहां पे, है ना। हालांकि उसके अलग क्राइटेरियाज हैं, वो भी बता देंगे आपको। नेशनल डेयरी इंस्टीट्यूट करनाल है, ठीक है, वहां की है, अच्छा नाम है। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग ये है भैया सेन सेनागीपत सेनापति, ये आपको बता दूं तेलंगाना, I think Tamil Nadu state में। जादवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता, जामिया मिलिया इस्लामिया, इसका नाम तो आपने जेएमआई का सुना ही होगा, बहुत अच्छे वीडियोस लगभग हर एक यूनिवर्सिटी पे हमने डिस्कस किया हुआ है, तो आपको वो भी मिल जाएंगे, आप जाके चैनल पर चेक कर लीजिएगा। और इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू टेक्निकल यूनिवर्सिटी, बिल्कुल, विश्वेश्वरैया इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग, ये साउथ इंडिया के हैं कुछ कैंपसेस या मतलब इंस्टीट्यूट जिसको हम बोल सकते हैं।
हाँ, अलगप्पा चेट्टियार कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, इसके अलावा उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद के और Andhra university college of engineering या आंध्र प्रदेश के। तो ये सारे के सारे ऐसे हमने पूरे के पूरे टॉप, मतलब जितने हमें लग सकते थे इंडिया में जो अच्छे अच्छे जगह के अच्छे इंस्टीट्यूशंस हैं जो फीस में कम है और रिटर्न में बहुत अच्छे हैं, उनको हमने देखा है और भी छूट गए। तो हो सकता है आपके लिए और अवेलेबिलिटी आपको बता दी जाए, लेकिन फिलहाल एक एक पे हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे थोड़ी जानकारी के साथ। जैसे हम महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी की बात कर ले, यहाँ पे बड़ोदरा 49, 1949 मतलब आज़ादी के दो साल बाद, लगभग आज़ादी के आसपास ही मान लो, तो तब से स्टैब्लिश्ड है, यानी कि आप मान लें सत्तर साल का अनुभव इनको पूरा हो चुका है, ज़्यादा ही हो गया सत्तर सालों से, और इस अनुभव के कारण जाना माना नाम इनका शुमार हो चुका है। और वो फीस आप मान के चलिए उसी समय की फीस है जो इन्होंने बढ़ाई नहीं है या स्लोली स्लोली बढ़ाते हुए चले जा रहे हैं। यूजीसी अप्रूवल तो है ही, बड़ौदा गुजरात में स्टैब्लिश्ड है, तो स्टेट में भी गवर्नमेंट जो है वो इनको फंड वगैरह प्रोवाइड करा देती है। दो सौ चौहत्तर एकड़ पे एक अच्छा खासा भव्य कैंपस यहाँ आपको देखने को मिलेगा, जिसमें एनआईआरएफ की रैंकिंग एक सौ सैंतीसवें नंबर की, आप समझ रहे हो एक सौ सैंतीसवें नंबर की एनआईआरएफ रैंकिंग कहीं से बुरी नहीं है, कहीं से बुरी नहीं है। और एडमिशन के लिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस हैं। देखो सबसे पहले तो गुजरात से बिलोंग करता है ये इंस्टीट्यूट, तो गुजरात सीईटी के बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हैं, नहीं तो फिर तो ओवरऑल जेईई मेंस है ही, उसके बेसिस पे आपको मिल ही जाएगा। ट्वेल्थ बोर्ड्स के एग्जाम के बेसिस पे भी आपको एडमिशन यहाँ कुछ सीटों में मिल सकता है। फिर बात करें फीस स्ट्रक्चर की, तो आप देख लेंगे तीस चालीस हज़ार रुपये का यहाँ पे पूरा कोर्स आपका हो जाना है। अगर फीस स्ट्रक्चर की बात करें, इतनी कम फीस है, एक्स्ट्रा चार्जेस ना जोड़े जाएँ तो। एलिजिबिलिटी के लिए आपको पता ही है कि यार मिनिमम ट्वेल्थ हमें पास करना है, और गुजरात सीईटी के लिए 50% बल्कि 45% का क्राइटेरिया आई थिंक, तो एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा, उसके बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हैं। एवरेज पैकेज देखें आप तो यार इनके इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे तो बहुत अच्छा रिटर्न है। यहाँ पे तीन से चार लाख के अलग अलग पैकेजेस आपको ऑन एन एवरेज मिल जाते हैं, जो कहीं से बुरे नहीं, कहीं से बुरे नहीं है, ठीक है। और यहाँ हॉस्टल की फीस देख लें तो हॉस्टल फीस भी तीस चालीस हज़ार रुपये की एक साल की पड़ती है, कहीं से ख़राब नहीं है भाई। ये ऑल टोटल आपका यहाँ पे, इसीलिए हमने इसको रखा है। बड़ोदरा की बात कर रहे थे गुजरात में, महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी, आप अगर गुजरात से बिलोंग करते हैं तो इसको टारगेट करने कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कहीं समस्या नहीं है। नेशनल डेयरी इंस्टीट्यूट की बात करें, करनाल में है, करनाल हरियाणा है, आपने नाम सुना ही होगा। हरियाणा में भाई बहुत दयनीय स्थिति है। दयनीय स्थिति कैसी? हाँ, जेंडर रेशियो की। बाकी तो अच्छे लोग हैं सब, यहाँ पे खेती बाड़ी वाले लोग हैं, करोड़पति लोग हैं। हालांकि इन लोगों को ज़रूरत नहीं है कि ये आर ओ आई वगैरह देखें कि यार फीस कम वाले इंस्टीट्यूट देखनी है, लेकिन ठीक है, यहाँ भी अवेलेबिलिटी है। उन्नीस सौ पचपन में इंस्टीट्यूट ये स्टैब्लिश्ड हुआ था आज़ादी के कुछ समय बाद ही, तो इनको भी अच्छा खासा साठ पैंसठ सालों का अनुभव हो चुका है। और तेरह सौ से ज़्यादा एकड़ में फैला हुआ ये भव्य कैंपस है। यहाँ पे डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा इनको दिया गया है। दो सौ रैंकिंग एनआईआरएफ में इनकी है। और भैया एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए आईकर ए आई ई ई ए का दिया जाता है और आठ दस हज़ार रुपये की पर साल की फ़ीस है और तीस चालीस हज़ार टोटल कोर्स की फ़ीस आप देख सकते हैं जो कि हो जाएगी। इसमें एलिजिबिलिटी के लिए फिफ्टी परसेंट ट्वेल्थ में मांगते हैं और मेरिट के बेसिस पे भी एडमिशन मिल जाता है। प्लेसमेंट की रिकॉर्ड साढ़े चार पाँच लाख के इन्होंने बताए हैं, ऑन एन एवरेज बच्चों को मिल जाते हैं। और फीस वगैरह पाँच छः हज़ार रुपये की एक साल की है, कहीं से ख़राब नहीं है। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, ये सेनगप्ती तंजावुर, तंजावुर कहाँ है? तमिलनाडु में। हाँ बिल्कुल, तो तमिलनाडु में ये आपका दो हज़ार बारह में स्टैब्लिश इंस्टीट्यूशन है, यूजीसी रिकॉग्निशन इनको दिया गया है। और सेनगप्पी तंजावुर जो कि तमिलनाडु है वहाँ पे स्टैब्लिश्ड है, पैंतीस एकड़ में फैला हुआ ये कैंपस है और ये गवर्नमेंट कॉलेज है। एनआईआरएफ रैंकिंग में अभी इनने पार्टिसिपेट नहीं किया है। T N E A Tamil Nadu engineering admissions जो एंट्रेंस टेस्ट होता है उसके बेसिस पे आप यहाँ पे काउंसलिंग के बेसिस पे एडमिशन ले सकते हैं। और दसवीं बारहवीं पास करना अनिवार्य है, जो इंपॉर्टेंट है वो तो बेसिक क्राइटेरिया है ही। और इनकी फ़ीस भी तीस चालीस हज़ार रुपये तीन चार साल के कोर्स की है, जिसमें अगर हम हॉस्टल फीस को देखें तो पंद्रह हज़ार रुपये कुछ जो है वो एक साल का आपको हॉस्टल फीस लगता है। तो पंद्रह सौ को साठ साठ हज़ार करीब, मतलब एक लाख में आपका काम हो जाना है। तो अच्छा इंस्टीट्यूशन है, कहीं से समस्या है नहीं। जादवपुर यूनिवर्सिटी अच्छा नाम सुना ही होगा, कोलकाता की बहुत जानी मानी फेमस यूनिवर्सिटी में नाम आता है। उन्नीस सौ पाँच में स्टैब्लिश हुई थी, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हुआ था, है ना, इतिहास में, और उसी समय ये स्टैब्लिश हुई यूनिवर्सिटी है। और हाँ, जो जिन महोदय ने बंगाल विभाजन करवाया था उन्हीं महोदय ने इसको स्टैब्लिश भी करवाया था। तो ठीक है, बढ़िया है। लोकेशन कोलकाता वेस्ट बंगाल, आपने नाम सुना ही होगा। कैंपस एरिया भी छियानवे एकड़ का, मतलब लगभग सौ एकड़ के अराउंड बोल सकते हैं इसको। इंस्टीट्यूशन पब्लिक है, यूनिवर्सिटी टाइप, और स्टेट यूनिवर्सिटी में दर्जा इनको प्राप्त है। ग्यारहवीं एन आई आर एफ रैंकिंग में आती है ये यूनिवर्सिटी, तो बहुत बड़ी बात है अपने आप में। ग्यारहवीं रैंकिंग कहीं से ख़राब नहीं है भाई, ठीक है। चलिए, यहाँ पे बैबजी की काउंसलिंग होती है और उसका एडमिशन टेस्ट होता है, उसके बेसिस पे ही आपको एडमिशन यहाँ मिल जाता है। दस हज़ार रुपये की फीस है एक साल की, और भाई साहब इन्होंने दस लाख का L P A on an average पता है, तो कहीं से ख़राब नहीं। साथ ही साथ यहाँ पे तीन चार हज़ार रुपये की फीस है हॉस्टल वगैरह की, तो बहुत कम फीस के साथ ये एक इंस्टीट्यूशन आपके ऑप्शन में हो सकता है अगर वेस्ट बंगाल से या बंगाल से आप बिलोंग करते हैं तो। जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, भाई इससे अच्छा तो कुछ ऑप्शन होता ही नहीं है यार। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी, मतलब दिल्ली में ही शुमार यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ बीस में स्टैब्लिश्ड हुई थी और मेरे ख्याल से मदन मोहन मालवीय साहब जो है उन्होंने स्टैब्लिश करी थी। लेकिन ठीक है, साउथ ईस्ट दिल्ली में स्टैब्लिश्ड यूनिवर्सिटी है, दो सौ चौवन एकड़ में फैला हुआ अच्छा खासा कैंपस है और इनकी यार पब्लिक यूनिवर्सिटी के तौर पर छब्बीसवीं रैंकिंग है एन आई आर एफ की रैंकिंग में। जेईई मेंस के बेसिस पे एडमिशन आपको यहाँ पर मिल सकता है। सोलह से सत्रह हज़ार कुछ फीस एक साल की, और बहुत ज़्यादा फीस नहीं है यार ये, ठीक है। यहाँ हॉस्टल फीस की बात कर ले, सात आठ हज़ार रुपये एक साल की फीस लगती है, तो बीस पच्चीस हज़ार रुपये साल भर की फीस है। दिल्ली जैसी जगह पर आप रहना खाना पढ़ना हो पा रहा है तो क्या ही खराब है। और बस एवरेज पैकेज देखेंगे तो दस लाख के करीब का ऑन एन एवरेज पैकेज आपको यहाँ पर मिल जाता है। हाँ, डिपेंड करता है ब्रांच कौन सी ले रहा हो, लेकिन ठीक है। जवाहरलाल नेहरू टेक्निकल यूनिवर्सिटी, ये भी भैया हैदराबाद की यूनिवर्सिटी है और इनका भी नाम शुमार है हैदराबाद में।
हाँ भाई, अभी तो बहुत ज़्यादा नाम चल रहा है इनका। हाँ तो भैया हैदराबाद में नवासी एकड़ 89 एकड़्स में ये यूनिवर्सिटी का कैंपस है। पब्लिक यूनिवर्सिटी का इनको दर्जा दिया है। एनआईआरएफ की रैंकिंग 76 में आती है। और चूंकि हैदराबाद अब आंध्र प्रदेश से हटके तेलंगाना स्टेट में आ गया है, तो तेलंगाना स्टेट का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है T S E A M C E T, E A M बोले तो engineering, agriculture, medical, C E T यानी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, और जो तेलंगाना स्टेट का है वैसे ही same to same Andhra Pradesh का भी होता है, उसके बेसिस पे मिल जाता है। नहीं तो T S E C E T भी होता है, है ना, उसके परसेंटेज के बेसिस पे भी आपको हो जाता है, ट्वेल्थ क्लास के बेसिस पे भी। तो अठारह बीस हज़ार रुपये की ऑल टोटल एक साल की फ़ीस है, है ना। और यहाँ हॉस्टल फीस देखें तो पच्चीस तीस हज़ार रुपये की हॉस्टल फीस है, यानी पचास हज़ार के करीब में आपका काम हो रहा है एक साल का, रहना खाना पढ़ना। और एवरेज पैकेज भी दस लाख के आसपास इन्होंने बताया, लेकिन वो दस तो नहीं होगा, थोड़ा आठ नौ के करीब है, लेकिन ठीक है, ये भी ऑप्शन में आप रख सकते हैं। फिर भैया ये नाम बहुत जाना माना Visvesvaraya institute of engineering and technology, ठीक है, और इसका नाम भी केरला में बहुत ज़्यादा जाना माना है, शुमार है। उन्नीस सौ अट्ठासी में स्टैब्लिश है ये, केरला में पचास एकड़ के कैंपस में पब्लिक यूनिवर्सिटी है, जो कि भाई अपने आप में कीम और जेई मेंस के हाँ बेसिस पे एडमिशन आपको प्रोवाइड करा देती है। और फीस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा नहीं है, सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये का। अभी द केरला स्टोरी करके कुछ मूवी वूवी भी बनी है, बहुत ज़्यादा चल रही है चर्चा में, किस कारण से, किसी विवाद के कारण से। एलिजिबिलिटी के लिए आपको ट्वेल्थ क्लास चाहिए भाई, ट्वेल्थ क्लास में अलग अलग परसेंटेज, हाँ हो सकता है फोर्टी फाइव और फिफ्टी परसेंट के आसपास मांगी है। तीन चार लाख का और एवरेज पैकेज है, और हॉस्टल फीस तीन हज़ार रुपये की मंथली है, तीस हज़ार रुपये कहीं से करा देंगे। तो ये एक ऑप्शन भी आप रख सकते हैं। अलगप्पा चेट्टियार ये इंस्टीट्यूट है, ये कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग उन्नीस सौ बावन में स्टैब्लिश हुआ था आज़ादी के कुछ समय पश्चात, और ये तमिलनाडु में बहुत ही जाना माना नाम आपको मिल जाएगा। यहाँ आप देखेंगे तो भैया टी एन ई ए एग्जाम के बेसिस पे, मतलब तमिलनाडु जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, एडमिशन टेस्ट होता है, उसके बेसिस पे आपको एडमिशन मिल जाता है। और फीस अगर देखें तो बत्तीस हज़ार रुपये की एक साल की फ़ीस है, चार साल का अपना ये होता है, सवा लाख रुपए में करीब आपकी इंजीनियरिंग होती है। ये केवल पढ़ाई का है, अगर रहना चाह रहे हैं तो हॉस्टल फीस भी सत्रह हज़ार रुपये की है, ये दस महीने की है, याद रखिएगा, है ना, यानी सत्रह सौ रुपये करीब कुछ फीस है आपकी यहाँ पे। तो फिर कहीं से खराब नहीं है, है क्या खराब? मुझे नहीं लगता कि खराब है। तो ये एक ऑप्शन हो सकता है, साढ़े तीन चार लाख का ऑन एन एवरेज पैकेज ये बच्चों को प्रोवाइड करा देते हैं, तो ये एक ऑप्शन ये रख सकते हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद, बहुत ही जाना माना नाम बिल्कुल, और उन्नीस सौ उनतीस में स्टाब्लिश हुई थी। उन्नीस सौ उनतीस समझ रहे हैं, आज़ादी के पहले की बात है, अंग्रेज़ों के ज़माने की यूनिवर्सिटी है, दो सौ एकड़ में फैली हुई यूनिवर्सिटी, जिसमें भैया बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं, एजुकेशन रिसर्च से रिलेटेड भी इनने फैसिलिटी प्रोवाइड कराई हुई है बच्चों को। पैंतीस हज़ार रुपये करीब के इनका एक साल का फीस स्ट्रक्चर, हाँ ट्यूशन फ़ी वगैरह। हॉस्टल फीस देखें अगर तो दस हज़ार रुपये करीब ये एक साल का इनका वो है, तो तीस चालीस हज़ार रुपये में आप मान के चलिए कि आपकी एक साल गुजरेगी और सवा लाख करीब में आपकी इंजीनियरिंग हो सकती है कंप्लीट यहाँ पे। और ऑन एन एवरेज पैकेज चार से छः लाख का इन्होंने बताया कि यार इस ये वेरी कर जाता है, ये अलग अलग ब्रांच टू ब्रांच। वो अच्छा है, मुझे नहीं लगता कहीं से कोई समस्या है। ट्वेल्थ क्लास में मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके रहें तो बढ़िया है। हैदराबाद तेलंगाना स्टेट में आ गया है तो तेलंगाना स्टेट की काउंसलिंग के बेसिस पे, उनके टेस्ट के बेसिस पे आप यहाँ पे आ सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं। और यहाँ आखिरी बात करेंगे हम आंध्रा यूनिवर्सिटी की, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग। ये 1946 में आज़ादी के बस एक साल पहले स्टैब्लिश्ड हुआ था विशाखापट्टनम में, जो कि वाइजैग कहलाता है। हाँ बिल्कुल सच्चाई है। 422 एकड़ में आपकी फैली हुई ये पब्लिक यूनिवर्सिटी है और 77वीं एन I R F ranking के साथ, मतलब अच्छा खासा नाम शुमार इनका हो चुका है। अब चूंकि आंध्र प्रदेश का अलग एग्जामिनेशन होता है, आंध्र प्रदेश का A P E M C T होता है, तो उसके बेसिस पे आपको एडमिशन यहाँ पे मिल जाता है। ट्वेल्थ में मिनिमम 45% मार्क्स हो तो आप अवेल कर सकते हैं इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को। और पच्चीस तीस हज़ार रुपये की कुछ, अ, हॉस्टल फीस और चालीस हज़ार रुपये करीब की ट्यूशन फीस, पचास साठ, साठ के करीब आप मान लीजिए कि ये टोटल एक साल का इंजीनियरिंग का खर्चा है। और छः चौको चौबीस, ढाई लाख में आपकी इंजीनियरिंग यहाँ से हो जाने वाली है, जिसके बेसिस पे आपको एवरेज पैकेज ये 5 लाख के करीब, 4 से 5 का बता रहे हैं, वो प्रोवाइड करा देते हैं। तो ये ऑल टोटल हम देख रहे थे कि लोएस्ट फीस और हाईएस्ट आरओआई के बेसिस की कौन-कौन से इंस्टीट्यूट हो सकते हैं। ये इंस्टीट्यूट भाई जाने माने शुमार हैं और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन थे, लेकिन कुछ अच्छे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन भी हो सकते हैं या इनके अलावा भी इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं आपके लिए आपकी प्रोफाइल पे बेस्ट, जो आरओआई के टर्म में भी, रिटर्न इन्वेस्टमेंट के टर्म में भी और कम फीस के टर्म में भी अलग-अलग आपकी भी मांगे हो सकते हैं। उसके बेसिस पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल सकते हैं और वो ऑप्शन जानने के लिए नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिल करिए और उसके बेसिस पे हम बताएंगे क्या बेस्ट हो सकता है आपके लिए। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and